मेश राशी आज आपको नीरस लग सकता है ये आपकी प्रगती के लिए हानिकारक है इसलिए जितनी जल्दी हो सके बदलाव लाने की कोशिश करें व्रिशब राशी आज के दिन आपका भाग ये आपके साथ है आज आप ऐसा भी कुछ कर सकते हैं इसके बारे में आपने कभी सोचा ना हो आज का दिन कोई भी नई शुरुआत करने के लिए बहतरीन है आपको सर्वशक्ति मान के संदेश अपने किसी निकिट के व्यक्ती से ही मिलेंगे उन्हें प्राप्त करने के लिए गिरहन शील रहें और निर्देशों का पालन अवश्य करें वित्य स्थिती और खर्च में अच्छा संतुलन बन रहा है हलाकि आप खर्चीले सावित हो सकते हैं परन्तु तब भी अप्रत्याशित सोर्तों से आयका स्रेजन होता रहेगा अपने जैसी रोचियों और सत्ता सेन व्यक्तियों से साजेदारी बनाने की कोशिश करें आज का दिन आपके लिए कुछ अजीब सा हो सकता है ऐसी कुछ घटनाई भी घट सकती हैं जिनके होने की आपने कभी उम्मीद भी नहीं की होगी आप एक शांती पूर्ण मानसिक स्थिदी में हैं और आज आप अपने काम पर ध्यान के इंद्रित कर पाएंगे आज अपने करियर के लिए सर्वश्रेश निर्णे लेने में आप सक्षम होंगे लेकिन अपने वरश्त अधिकारियों से समर्धन की कमी की वज़े से आप थोड़ा पीछे हटने को मजबूर जरूर होंगे करक राशी आज आप उल्लास और कुछ कर गुजरने के मूड में हैं आप पिछले कुछ दिनों से चड़ चड़े और परिशान समय सूस कर रहे हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि आप अपने स्वास्त की कीमत पर दूसरों का बहुत अधिक ध्यान रखने में लगे हुए हैं आप एक महत्वकांशी व्यक्ति हैं और अपने सपनों का पीछा करने के साथ आप स्थू नियोजित तरीके से अपनी चीजों को रखते हैं दूसरे इस तरह नहीं हैं लेकिन दूसरों को ये ना बताएं और समय पर सब छोड़ दें सिंग राशी आपकी भीतरी शक्ति आपको एक साथ कई स्तरों पर सोचने की ख्षमता देगी आप किसी भी मुद्दे की तह तक जा पाएंगे बिमारी की लक्षर आज खूब दिखेंगे और आपको काफी परिशानी भी हो सकती है लेकिन आप ये सब खुद ही सम्हाल लेंगे आपका धैर, करतव और अपनी जिम्मेदारी की भावना आपके रास्ते में आ रही सभी बाधाओं को दूर करने में सहायक होगी आपको अपने हासिक शमता को जागरित करना होगा ताकि आपका कारिक शेत्र में एक अच्छे माहौल का निर्मार हो सके जिससे की आप आराम से अपने काम को कर सके आज आप बहुत स्रिजनात्म का नुभो करेंगे खुबसूर्ती की प्रशंसा के साथ साथ खुद भी कुछ खुबसूरत चीज बनाना चाहेंगे आज आपको ठंड और बुखार परिशान कर सकता है बाहर जाते हुए सावधान रहें क्योंकि आप वायरस की चपेट में भी आ सकते हैं आज का दिन नए सीरे से अपनी दोस्ती और प्रेम को मस्बूत बनाने का है आप अच्छे स्वभाव की व्यक्ती हैं और सामाजिक कारियों में भी भाग लेते रहते हैं आज आपके इन गुणों की बहुत साराना की जाएगी और उनके लिए पुरुसकार भी आपको मिल सकता है तुला राशी आज का दिन नई शुरुवाद के लिए बिलकुल सही है आपके लिए अब स्वास सम्बंधी मसले बहुत महत्वपूर्ण है अगर आप गड़ना करके जोखिम लेंगे तो लाभ में रहेंगे परन्तु याद रखे अज्यादा में लिया गया फैसला नुकसान भी दिला सकता है इसलिए फिलहाल लोटरी के मकड़ जाल में ना भसे यह सही समय है जबकि आपको अपनी व्यस्त दिन चर्या से समय निकाल कर अपने आसपास की स्थिती को ध्यान से समझना चाहिए अपने शरीर के विकास के स्थान पर मानसिक विकास के बारे में सोचना चाहिए आप अपने परिवार के हित और अपने व्यवसाइक हित के बीच आपने आपको फसा हुआ पाएंगे अपने परिवार के कल्यान को चुने और थोड़ी देर के लिए अन्य बातों को बस्ते में डाल दे आपका वित्य भाग बहुत मस्बूत होगा धनूराशी अपने स्रिजनात्मक विचारों को कारियान वित करने का ये एक बहुत अच्छा समय है जिन्दमानसिक चिन्ताओं और कई तरह के दबावों के कारण आप पिछले कुछ समय से परिशान है उनसे राहत पाने के लिए अध्यात्मे कुपायों और तरीकों का सहारा ले आज आप एक ऐसे सफल पेशेवर से मिल सकते हैं जो आपका कारी करने के लिए उपलब्ध सबसे अच्छा विकल्ब हो सकता है लेकिन उसके साथ साजेदारी के गठन से पहले थोड़ा साफ धान रहें संभावना ये भी है कि वह कारी के मध्य में अपनी दरों में व्रिधीक कर सकता है मकर राशी आज का दिन बदलाव के नाम रहेगा आपकी मुलाकात ऐसी किसी आदमी से हो सकती है जो आपके जीवन में महत्वपूर्ण बदलावों का या तो खुद कारण बनेगा या बदलाव लाने वालों से मुलाकात कराएगा आज आपकी स्वास्त समबंदी समस्याओं का कारण आपकी चिंता हो सकती है आज आपका निशाना तीर पर जाकर लगेगा और आपने जो चाहा था वो ही आपको मिलेगा बस अपना ध्यान और धैरिव बनाए रखें क्योंकि आपके बैठने की जगा में परिवर्दन आ सकता है या आपको एक नई जगा पर कारिक भी करना पड़ सकता है कुम्भ राशी आज आपके मुख्य शक्द आराम और रहत रहेंगे आप पिछले कुछ दिनों से बहुत महनत कर रहें हैं और अब इस महनत का आनंद लेने की बारी है बहुत बड़ी पाटी ना रखें आप इस समय शारीरिक और मानसिक रूप से बहुत शक्ति शाली है इसलिए जो आपका लक्षे है उसे अब पाने की कोशिश करें आप इस समय शांती में नहीं है आपके दिल और दिमाग के बीज एक निरंतर युद्ध है कि किस तरह से नैतिक और तारकिक रूप से सही नर्णल लिया जाए अपने दिल की बात सुने और अपने मन को शांत करने के लिए कुछ काम करें अपने आपको एक नई जिम्मेदारी सौपे अगर आप बिना सोच के खर्च करेंगे तो आपको वित्य परिशानी से भी आज गुजरना पड़ सकता है मीन राशी आपको थोड़ा साथ एक लचीला रुख अपनाना चाहिए लेकिन आज आप ना तो कोई अच्छी सलाव और ना ही अपने मन की अवास सुनना चाहते हैं आप संसाधनों से पूर्ण हैं और आज आप अगर गंभीरता से काम करते हैं तो धन कमाने का ऐसा अफसर आपको मिल सकता है जिसमें आपको खुशी महसूस होगी इस बात की भी संभावना दिख रही है कि आप कला की अभीरूची को आगे बढ़ाने के लिए अपनी नौकरी छोड़ सकते हैं आपको विवेक से कारे करना होगा परंतु अपने दिल की सुनने की वज़े से आपके धन और वित्य में कोई असर नहीं पड़ेगा